ये तस्वीरें आपको जग जोर कर रख देंगी जहां मरीज को लिए एम्बूलेंस खड़ी की खड़ी रह गई और मरीज ने वही दम तोड़ दिया द्रसल मत्वदेश में बारिश का दौर जारी है और अब ये बारिश लोगों की जान परभारी है ये दिल दला देने वाली तस्वीरें रतलाम से है जहां रतलाम से इंदोर के बीच आने जाने वाले पांच गावों के लिए एक मात्र रास्ता है इस पर बारिश का पानी भर गया जिसके बाद जिंदगी और मौस्ट से लड़ रहे पीडित को समय पर अस्पताल नहीं पहुंचाया जा सका और पीडित ने आधे रास्ते पर ही दम तोड़ दिया इसके बाद लोगों द्वारा मृतक के शब को भरे पुलिया से चार पाई में लिटा कर ले जाये गया वहीं भड़के मृतक के परिजनों ने लापरवाही का दोशी रेलवे प्रशाशन को ठहराया है वहीं परिजनों ने बीमार को लाने में हुई मुसीबतों को देखते हुए अंतिन संसकार भी रतलाम में ही करने का निर्णा किया तो वहने को देखा ख़ते ही लिए प्रशाशन कआघ कटी करिंचार करें लाचारे करते हो दिनने के दो को सहिए असब लेकार भी को पापा गाउं तो अधर साम को रात में आए नहीं थे तो तो दिन महाना घीर पड़े थे उनको उठाया उनको लेकर पिर यह होस्पिटर लेकर लेके जाया टक्टर महारा तक अलगे आज नहीं? पर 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 पहले रेलवे क्रॉसिंग बीच में था लेकिन रेलवे ने करी पास साल पहले रेलवे क्रॉसिंग बनकर रेल पटरी के नीचे से अंडर ब्रिज बना दिया अब अंडर ब्रिज क्या बना इन गावों के लोगों की बारिश में मुसीबते शुरू हो गई बारिश के दोरान अंडर ब्रिज में पानी भर जाता है इसे लोगों को आवाजाही में भारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है इन गावों के लोगों को करीब 15 से 20 किलो मीटर घूम कर रतलाम आना पड़ता है वही अब इस घटना के बाद लोग आक्रोश में हैं और रेलबी प्रशाशन पर सवाल खड़ी कर रहे हैं वही अब देखना यह है कि सरकार इस पर क्या एक्शन लेती है रतलाम जे विजय मीरा की रिपोर्ट MP तक